साथियों, मैं Pradeep Ambedkar, प्रदेश प्रभारी, बहुजन क्रांति मोर्चा उत्तर प्रदेश। साथियों, बहुजन क्रांति मोर्चा के राष्ट्रीय संयोजक मानवर वावन मेश्राम साहब के आह्वान पे आज 18 मई को जेल भरो आंदोलन की घोषणा की गई थी। वो जेल भरो आंदोलन के कुछ मुद्दे थे। एक मुद्दा कि सरकार आठ दिनों के अंदर जो हमारे प्रवासी मजदूर देश के अलग अलग कोनों में हैं, उन सारे प्रवासी मजदूरों को उनके घरों तक पहुंचाया जाए। दूसरी मुद्दा था कि औरंगाबाद महाराष्ट्र में जो 16 मजदूर जो रेल से कटकर मर गए थे, उनके आश्रितों को 50-50 लाख रुपया मुआवजा दे। साथ ही उनके परिवार में केंद्र सरकार या राज्य सरकार के द्वारा एक नौकरी की व्यवस्था किया जाए। तीसरी मुद्दा था सरकार के जो गोदाम हैं, अनाजों के जो गोदाम भरे पड़े हैं, वो अनाज सरकार के द्वारा निःशुल्क मुहैया करवाया जाए। साथ में इन तीन मुद्दों पर आज जेल भरो आंदोलन होना था, मगर लॉकडाउन आगे बढ़ने की वजह से उसको स्थगित किया गया था। मगर इस लॉकडाउन के बीच में सरकार ने, केंद्र सरकार ने और राज्य सरकारों ने पूंजीपतियों को फायदा पहुंचाने के लिए मजदूरों के विरोध में श्रम कानून बनाए। साथ ही साथ ऐसे और कई कानून बनाए हैं, उन सारे कानून का हम लोग धिक्कार करते हैं, हम लोग विरोध करते हैं। वो कानून क्या है मैं आपको थोड़ा बताना चाहता हूं। साथियों, पहला कानून यह है जो श्रमिकों के लिए आठ घंटे की बजाय बारह घंटे काम करना होगा, अर्थात बहत्तर घंटे, बारह घंटे पर डे हिसाब से बहत्तर घंटे मजदूरों को काम करना होगा। एक तरह से मजदूरों को बंधुआ मजदूर बनाने का एक साजिश और षड्यंत्र का एक हिस्सा। दूसरा, श्रमिक संगठनों के द्वारा श्रमिकों के हक अधिकारों की आवाज उठाई जाती थी। इस एक्ट में, ये जो लेबर एक्ट जो संशोधित किया गया, इस लेबर एक्ट में संशोधन के कारण श्रमिक संगठनाओं को प्रभावहीन कर दिया गया। मतलब कोई भी श्रमिक संगठन इस मुद्दे को उठा नहीं सकता है।
तीसरी, कोरोना महामारी की वजह से संकट में फंसे मजदूरों को अपने गृह राज्य में भेजने के बजाय उनको अपने ही राज्य में जबरन रोक करके रखा गया। इसके विरोध में हम ये अध्यादेश भी जला रहे हैं। साथियों, आज हमें एक खबर पता चली कि तमिलनाडु में जो कोयम्बटूर है, वहां से कुछ मजदूरों के कॉल आए, वह हजारों मजदूर फंसे पड़े हैं, मगर उत्तर प्रदेश की सरकार उसके लिए ट्रेनों का अरेंजमेंट नहीं कर रही है। वो लोग बार बार पुलिस थाने जा रहे हैं कि हमें कब यहां से निकाला जाएगा। वो पुलिस थाने के इंस्पेक्टर उनको कहते हैं कि आपकी सरकार ट्रेनों का अरेंजमेंट नहीं कर रही है, इसलिए हम कुछ नहीं कर सकते। कुछ राज्यों की सरकारों ने कुछ व्यवस्था किया है तो उनकी ट्रेनें तो खुली है, मगर उत्तर प्रदेश आने वाली ट्रेनें नहीं खुली है, जिसका हम धिक्कार करते हैं। लॉकडाउन के द्वारा संकट में फंसे मजदूरों के पास पर्याप्त राशन सामग्री ना पहुंचाना भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है, जिसका भी हम लोग विरोध करते हैं। सड़क दुर्घटना में अभी भी आप लोग घटना सुने होंगे औरैया में जो एक्सीडेंट हो गया, 26 मजदूर मारे गए, कई घायल हो गए। ये जो सड़क दुर्घटना में और राह चलते जो मजदूर हमारे भूखे प्यासे जो मर जा रहे हैं, उन मजदूरों को, उनके परिजनों को 50 लाख रुपया मुआवजा केंद्र सरकार दे। सरकार नहीं दे रही है, इसलिए हम इसका विरोध करते हैं। महाराष्ट्र सरकार के द्वारा एससी एसटी के छात्रों को विदेश में उच्च शिक्षा के लिए मिलने वाली छात्रवृत्ति को क्रिमिनल लगाने के विरोध में भी हम आंदोलन कर रहे हैं। इसके साथ ही केंद्र सरकार के निजीकरण की नीति, जिसके द्वारा ऑयल कंपनियों को और पब्लिक अंडरटेकिंग सेक्टर को बेचने का कार्यक्रम बनाया गया है, जिसका हम लोग विरोध कर रहे हैं। साथियों, इसके साथ ही राहत के नाम पर जो सरकार ने पैकेज की घोषणा किया, उसने 20 लाख करोड़ का पैकेज को घोषणा किया, वो गरीबों के पैसों पर पूंजीपतियों को बचाने का काम करना है। केंद्र सरकार ने राहत देने के नाम के बजाय केवल कर्जा देने का मामला घोषित किया, वो कर्ज दे रही है और राहत पैकेज देकर घोषित किया है, जिसका हम विरोध करते हैं। वो राहत पैकेज के नाम पर वो सरकार कर्ज दे रही है, बाद में वो फिर वो जबरन वसूलने का काम किया जाएगा। ये सरकार की एक बहुत बड़ी एक उदारीकरण की नीति है, जो अपने पूंजीपतियों को, उद्योगपतियों को फायदा पहुंचाने के लिए एक पैकेज के नाम पर उसको फायदा देने का कार्य। साथ ही आदिवासियों की अनुसूची के विरोध में दिए गए निर्णय के विरोध में अमल के लिए केंद्र सरकार का राजी होना या आदिवासियों के विरोध में बहुत बड़ा षड्यंत्र है, जिसका हम विरोध करते हैं।
साथ ही आप देखे होंगे, इसी लॉकडाउन के क्रम में एक और कानून पास किए गए रिजर्वेशन इन प्रमोशन के संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया। वो सरकार पर प्रेशर भी डाला कि आप रिजर्वेशन इन प्रमोशन जो है सही तरीके से सरकार ने इसकी पैरवी नहीं की और उस पर अमल करने वाले केंद्र सरकार का हम विरोध करते हैं, क्योंकि उसने पैरवी नहीं की। पब्लिक अंडरटेकिंग सेक्टर में जो नवरत्न कंपनियाँ हैं, जो भारत सरकार को सालाना लाखों करोड़ रुपयों का इनकम देती है, उनको अपने चहेते उद्योगपतियों के को बेचने के विरोध में हम ये आंदोलन कर रहे हैं। इसके साथ ही S C S T OBC के ऊपर तीन हज़ार सालों से मंदी का संकट है, मगर उनको इस परिस्थितियों से निकालने के लिए कभी भी कोई राहत पैकेज नहीं दिया गया, जिसका हम विरोध करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने उन मजदूरों के मुद्दों पर सुनवाई करने से इनकार करना और केंद्र सरकार के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में झूठा हलफनामा दाखिल करना कि कोई भी मजदूर सड़कों पर पैदल चलकर अपने गाँव नहीं पहुँचा। सुप्रीम कोर्ट और केंद्र सरकार ने मजदूरों के प्रति जो उपरोक्त रवैया अपनाया है, जिसका हम विरोध करते हैं। लॉकडाउन के मुद्दे पर 20 लाख करोड़ का पैकेज देने का झूठा प्रोपगंडा करना, ये प्रचार करना, पैकेज ना होकर कर्जा होना, केवल कर्जा ही नहीं दिया जा रहा बल्कि वह कर्जा वापस लेने की भी बात कही जा रही है। यह दुनिया में ऐसा पहला पैकेज है जो कर्जे के रूप में दिया जा रहा है, जिसका हम विरोध करते हैं। साथियों, इतने सारे मुद्दे हैं जिसका आज हम विरोध कर रहे हैं, जो केंद्र सरकार राज्य सरकार की पॉलिसी है, जिसको हम सार्वजनिक रूप से इन पॉलिसी को जलाने का काम करेंगे। साथियों, इस पॉलिसी को आज हम जला रहे हैं, उसे सार्वजनिक रूप से जलाया जाएगा और देश के समस्त लोगों को, साथ ही मैं खासतौर पर उत्तर प्रदेश के समस्त कार्यकर्ताओं को मैं अपील करता हूँ कि ये जो बहुजन क्रांति मोर्चा के राष्ट्रीय संयोजक मानवर वामन मेश्राम साहब ने ये बहुजन विरोधी नीतियों और मजदूरों के खिलाफ जो श्रम कानून जो बनाए गए, इसके खिलाफ जो उन्होंने अध्यादेश जलाने का अभियान आदेश दिया है, उस अध्यादेश कानून को आज हम जलाने का काम कर रहे हैं। साथियों, और हम अपील करते हैं पूरे उत्तर प्रदेश के कार्यकर्ताओं को, साथियों, ये श्रम कानून हम आज हम जलाने का काम कर रहे हैं। ये सरकार का जो अध्यादेश है, बहुजन विरोधी नीतियां हैं, मजदूर के विरोध में नीतियां हैं, इसको हम जला रहे हैं और पूरे उत्तर प्रदेश के सभी कार्यकर्ताओं से अपील करते हैं कि ये जलाने का अभियान आप करें। ये मानवर वामन मेश्राम साहब के निर्देश पे, उनके आह्वान पे ऐसा कार्यक्रम हम लोग आज चला रहे हैं और प्रदेश के लोगों से भी अपील ये करते हैं कि ये कार्यक्रम आप चलाएं। धन्यवाद साथियों।